Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए video में नई जानकारी के साथ। इस video में फ्रेंड्स हम बात करने जा रहे हैं pregnancy के दौरान डाइट के बारे में, यानी कि pregnancy के दौरान आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। ये बहुत कॉमन क्वेरी है, बहुत सारे मरीज़ जितने भी लेडीज़ हैं जो प्रेग्नेंट हैं सबके दिमाग में एक ही सवाल रहता है कि हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो इस पूरे video में हम दोनों चीज़ों की बात करेंगे कि क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि आपको डाइट कैसे लेनी होती है। हमने एक हमारे पिछले video में भी बात की थी कि आपको डाइट स्मॉल क्वांटिटी में लेनी होती है, यानी कि हर दो घंटे के अंदर कुछ ना कुछ खाना होता है, खाली पेट नहीं रहना होता है, क्योंकि जितना आप खाली पेट रहते हैं उतना ही आपको एसिडिटी बनती है और एसिडिटी बनने से खट्टी डकारें भी आती है और उल्टी की समस्या भी बढ़ सकती है। और चूँकि pregnancy के पहले तीन महीने में उल्टे की बहुत ज़्यादा समस्या होती है तो हम बहुत कुछ खा नहीं पाते हैं, इसलिए लिमिटेड जो भी हमें हमारा मन करता है, जो अच्छा लगता है वो हम खा सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसे रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, कुछ ऐसे आ, खाने की चीज़ें हैं जो हमें नहीं खानी चाहिए, ख़ासतौर पर pregnancy के पहले तीन महीनों में, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर। तो उन चीज़ों में जो सबसे पहले आता है आ, कच्चा पपीता आता है, कच्चा अंडा आता है, ये जो चीज़ें अजवाइन है जो कि अबॉर्टिफेशिएंट है, यानी कि जो गर्भ नाशक दवाइयाँ होती हैं, यानी जिसको बोलते हैं कि मिसकैरेजेस के लिए जानी जाती है, तो ये दवाइयाँ बिल्कुल, ये चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी होती हैं। तो आप समझ गए होंगे कि पपीता, अजवाइन, कच्चा अंडा ये नहीं खाने होते हैं। लेकिन इसके साथ में आपको रेडीमेड चीज़ें जितनी भी मिलती है, जो रेडी मिक्स आते हैं जिनमें केमिकल्स होते हैं, प्रिजर्वेटिव एडेड होते हैं, वो भी बिल्कुल नहीं खाने होते हैं। इसके अलावा जो नॉन सीजनल फ्रूट्स होते हैं, नॉन सीजनल फ्रूट्स का मतलब ये कि अगर सेब जनवरी या दिसंबर में आता है तो आप मई जून में अगर कोई एप्पल खा रहे हैं तो वो प्रिजर्वेटिव एडेड आएंगी, यानी कि वो कोल्ड स्टोरेज के आएंगे, तो आपको कोल्ड स्टोरेज वाले फल फ्रूट नहीं खाने होते हैं क्योंकि उनमें इथाइलिन ऑक्साइड रखा होता है, वो एक बड़ा उतर केमिकल है जो बच्चे में कंजेनाइटल अनॉमलीज यानी कि बनावटी खराबियाँ करने के लिए ज़िम्मेदार होता है। तो आप इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखें कि सिर्फ वो ही फल फ्रूट खाने हैं जो कि बिल्कुल सीजनल है, ताज़ा फल फ्रूट है, या यूँ कह सकते हैं कि मार्केट में बहुत सारी मात्रा में उपलब्ध हैं, तो वो प्रिजर्वेटिव एडेड नहीं होते हैं, वो सेफ़ होते हैं। और प्रिजर्वेटिव एडेड फूड भी नहीं खाना होता है क्योंकि उनमें भी इस प्रकार के केमिकल होते हैं जो बच्चे को नुकसान पहुंचाते हैं। इसके अलावा जैसे कच्चा दूध है, कच्ची मछली है, आ, कच्चा पपीते की हमने बात करी है, तो ये सारी चीज़ें जो कि फ्रेश नहीं है या उबली हुई नहीं है, क्योंकि जो कच्ची चीज़ें होती हैं उनमें बहुत सारे कीटाणु होते हैं, तो उनको उबाल कर, पहले धोकर फिर उबाल कर और फिर खा सकते हैं, यानी कि कच्चा अंडा ना खाकर उबला हुआ अंडा आप खा सकती हैं। मछली भी अगर बहुत खाते हैं अगर आप, तो उसको रॉ नहीं, यानी कच्चा यूज़ ना करें।
उसको पकाकर आप खा सकते हैं और लिमिटेड मात्रा में खाएं। इसके अलावा जैसे कि किशमिश है, अखरोट है, तिल है, ये भी हमें बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं खाने होते। तिल तो स्पेसिफिकली अबॉर्टिफेशिएंट्स के लिए जाना जाता है, तो तिल को अवॉइड करना होता है। किशमिश और अखरोट काफ़ी कम मात्रा में आप ले सकते हैं। बादाम अगर आपको खानी है तो आप उसे भिगो कर खा सकते हैं, क्योंकि कच्चा बादाम ज़्यादा आपको नुकसान कर सकता है। तो कच्चा बादाम बादाम जब भी खाना तो उसे भिगो कर आप खाइए तो वो ठंडा होगा और आपको एनर्जी भी देगा, प्रोटीन भी देगा और फ़ायदा भी करेगा। इसके अलावा चाय कॉफ़ी का सेवन बहुत कम मात्रा में करें। अगर आपको बहुत ज़्यादा लगता है कि आपको चाय और कॉफ़ी पीनी है तो दिन में एक या दो बार आप चाय कॉफ़ी पी सकती है। इससे ज़्यादा मात्रा में अगर आप चाय कॉफ़ी पीती हैं तो आपको एसिडिटी क्रिएट करेगा, वॉमिटिंग्स होने की संभावना बढ़ जाएगी। और चाय के अंदर टैनिन होता है जो कि बहुत ज़्यादा भूख को ख़त्म कर देता है, जिससे कि आप और कुछ भी नहीं खा पाती हैं। और अगर आपको चाय पीनी है तो साथ में एक या दो बिस्किट आप ज़रूर खा लीजिए ताकि वो एसिडिटी आपको कम करे। इसके अलावा अगर आप अल्कोहल या स्मोकिंग करती हैं, पहले करती थी और अभी आप प्रेग्नेंट हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि आप इन दोनों चीज़ों से आप दूरी बना लें, इनको बिल्कुल स्टॉप कर दें। Smoking and alcohol totally contraindicated in the pregnancy. You should not use the in the pregnancy alcohol, because alcohol आपके बच्चे को जन्मजात खराबी के लिए बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदार है। तो ये तो हमने बात कर ली कि आपको प्रेगनेंसी में क्या नहीं खाना चाहिए, बट अब हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी में हमें क्या खाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो यही है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जो भी आप खाते हैं वो ताज़ा होना चाहिए, ताज़ा पका हुआ होना चाहिए, कच्चा नहीं होना चाहिए, क्योंकि कच्चे में कीटाणु ज़्यादा हो सकते हैं। अगर आपने उनको ढंग से धोया नहीं है, साफ़ नहीं किया है, तो फिर कीटाणु के इन्फेक्शन होने की संभावना होती है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बातें होती हैं कि जैसे कुछ ऐसे फल होते हैं जो कि आयरन रिच होते हैं, कुछ कैल्शियम रिच होते हैं, कुछ प्रोटीन रिच होते हैं। तो प्रेगनेंसी के अंदर में आयरन, कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर चीज़ें खानी चाहिए। आयरन के लिए हमें केला मिल सकता है। इसके अलावा आयरन की टैबलेट्स भी डॉक्टर्स देते हैं, क्योंकि खाने की चीज़ों से आयरन का सप्लीमेंटेशन कंप्लीट नहीं हो पाता है। लेकिन फिर भी आयरन रागी के अंदर मिलता है, हमें हरी सब्जियों के अंदर मिलता है, पालक है, चुकंदर है, इन सब के अंदर मिलता है। और इसके अलावा कुछ ड्राई फ्रूट्स में भी मिलता है और बेरीज़ के अंदर भी होता है। तो ये सब चीज़ें हम खा सकते हैं। रूटीनली अपन डाइट को इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं कि हरी पत्तेदार सब्जियां अपन ने एक एक बार बना ली और जो आटा यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर अपन ने रागी मिक्स कर लिया, बेसन मिक्स कर लिया, सोयाबीन पीस के मिक्स कर लिया। तो सोयाबीन, रागी, चना, ये सारी चीज़ें प्रोटीन रिच होती हैं, इनमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन होता है। रागी के अंदर कैल्शियम भी होता है, जिससे कि आपको कैल्शियम और आयरन और प्रोटीन तीनों की एक साथ डिमांड पूरी हो जाएगी। लेकिन रागी ऐसे खाया नहीं जा सकता, तो आप रागी का आटा लेकर रोटी के अंदर मिलाकर रोटी बनाकर खा सकते हैं। अब शुरुआत के तीन महीनों में रोटी बहुत कम खाई पा खाई जाती है, क्योंकि सॉलिड इंटेक करने में या सॉलिड चीज़ें लेने में दिक्कत आती है, क्योंकि नोज़िया वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा होता है। तो उस समय आप वेजिटेबल्स का सूप बना के ले सकती है।
फ्रूट्स का आप शेक्स बना सकते हैं, यानी कि केला डाल के, स्मूथी डाल के, बेरीज डालकर आप उनका शेक बनाकर पी सकते हैं, क्योंकि लिक्विड चीज़ें आराम से ली जा सकती है। इसके अलावा सुबह शाम दूध ले सकते हैं, दूध के अंदर आप प्रोटीन पाउडर या और भी कोई फ्लेवर आप ऐड कर सकती हैं। इसके अलावा फ्लेवर्ड योगर्ट आप ले सकती हैं, जिससे कि आपको लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया मिल जाएगा, आपका गट हेल्दी रहेगा। और इसके अलावा आप सूप बना सकती हैं, सूप पी सकती हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर में या शुरुआती महीनों में ज़्यादा काम करता है। और फिर जैसे जैसे महीने आगे बढ़ते हैं तो भूख बढ़ जाती है, तब आप सॉलिड भी आराम से खा सकती हैं। खाने में आपका वेजिटेबल जो आपका थाली होता है उसमें सारे कलर्स के सामान होना चाहिए, यानी कि पीला, हरा, जिससे कि ऑटोमेटिकली सारे विटामिन्स और न्यूट्रिएंट पूरे हो जाते हैं। इसके अलावा अगर हम प्रोटीन रिच सोर्सेज की बात करते हैं तो किनोवा, सोयाबीन और रागी के अलावा किनोवा भी होता है, जो किनोवा में भी एक तरीके का आटा टाइप होता है या छोटे अंकुर दाने होते हैं, जिसको कि आप सलाद में ले सकते हैं, बॉईल करके ले सकते हैं या आटा में मिला के ले सकते हैं। ये भी प्रोटीन रिच सोर्स होता है। जो नॉन वेजिटेरियन लोग नहीं है, यानी कि नॉन वेज नहीं खाते हैं, उनको हाई प्रोटीन के लिए सोयाबीन या किनोवा सजेस्ट किया जाता है। या फिर इसके अलावा प्रोटीन के बिस्किट्स आते हैं, वो खा सकते हैं, या प्रोटीन पाउडर भी आप पानी में घोलकर या दूध में घोलकर पी सकते हैं। दिन भर में कम से कम 30 ग्राम प्रोटीन हमें एक्स्ट्रा एडिशन में लेना होता है और टोटल मात्रा जो 60 से 80 ग्राम की होती है वो हमारे खाने से, प्रोटीन पाउडर से, इन सबसे पूरी हो सकती है। अगर आप दिन में दो अंडे खाते हैं तो एक अंडे के अंदर 6 ग्राम प्रोटीन होता है, तो दो अंडों के अंदर आपका 12 ग्राम प्रोटीन होगा, तो वो भी आपको प्रोटीन की मात्रा पूरी कर सकता है। और अंडे के अंदर कैल्शियम भी होता है, अगर आप अंडा खाती हैं तो अंडे से आपको कैल्शियम मिल जाएगा, प्रोटीन मिल जाएगा और इसके अलावा एनर्जी तो मिल ही जाएगी डेफिनेटली। उससे फीलिंग इफ़ेक्ट ज़्यादा अच्छा रहता है, भूख कम लगती है और थोड़ी सी चीज़ में आप ज़्यादा देर तक खा आपको हैवीनेस फील होगी। तो हमारे जो पूर्वज थे बहुत समझदार थे, वो सात तरीके का आटा मिलाकर रोटी बनाते थे। इसमें जौ, बाजरा, ज्वार, ये सोयाबीन, बेसन, ये सब मिलाकर जो रोटी बनती थी तो वो बहुत हेल्दी होती थी, क्योंकि सारी चीज़ों में आ, सारे न्यूट्रिएंट्स हमको एक साथ मिल जाते थे। तो इस तरीके से आप इनका हलवा बना सकती हैं, रोटी बना सकती हैं, या आप कोई नई रेसिपी ढूंढ सकती हैं। तो इस तरीके से आप अपनी डाइट को कंप्लीट कर सकती हैं। डाइट में हेल्दी चीज़ें ऐड करने के लिए आपको हरी पत्तेदार सब्जियां यूज़ कर सकते हैं। इसमें पालक आ गया आपका, बथुआ आ गया, मेथी आ गया। फिर इसके अलावा आप केला केला यूज़ कर सकते हैं। केले में भी पोटेशियम अच्छा होता है, कैल्शियम अच्छा होता है, एनर्जी भी होती है। पके हुए केले बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, उसका स्मूथीज़ बन जाता है। इसके अलावा एप्पल, अनार, ये सब आप खा सकते हैं। अनार आप खाते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आयरन मिल जाता है आपको। संतरा, ऑरेंज खाने से आपको विटामिन सी मिल जाता है। इसके अलावा नींबू पानी आप ले सकती हैं। तो इस तरीके से आप मिक्स एंड मैच करके अपना डाइट कंप्लीट कर सकती हैं। और प्रोटीन के लिए मैंने आपको सोर्सेज बता दिए हैं, वो आप खा सकते हैं। इसके अलावा मूंगफली और गुड़ की तिलपट्टी खा सकती हैं, लेकिन लिमिटेड मात्रा में खा सकती हैं। वो केवल सर्दियों के टाइम ही खाया जा सकता है, गर्मियों के टाइम पे बहुत ज़्यादा गर्म रहती है, नुकसान करती है, तो गर्मियों के टाइम पे आप उसे अवॉइड कर सकती हैं, सर्दियों के टाइम पे आप उसे खा सकती हैं। इसके अलावा सर्दी गर्मियों में आपको खरबूजा और वाटरमेलन यानी कि तरबूज आपको बहुत मिलेगा, वो आप खा सकती हैं। मैंगो आप खा सकती हैं, लेकिन थोड़ा लिमिटेड खा सकती हैं। इस तरीके से आप अपनी डाइट का कंप्लीट चार्ट बना सकती हैं। अपने डाइटिशियन से भी आप सलाह ले सकती हैं, डॉक्टर भी आपको डाइट चार्ट देते हैं। लेकिन मोटे तौर पर हमने आपको ये समझाया इस वीडियो के अंदर कि आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रहा होगा। फिर भी अगर आपके कोई क्वेश्चंस अभी बचते हैं जिनका जवाब आपको इस वीडियो में नहीं मिला है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट में लिख सकती हैं, हम आपका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।